जय श्री राधे दोस्तों, Kp ki Vani चैनल में आपका स्वागत है। माता रानी का आशीर्वाद पाने हेतु कमेंट में जय माता दी अवश्य लिखे। वहीं अगर आप महाकाल के भक्त हैं तो कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखे। यकीन जानिए माता रानी संग महादेव की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर अवश्य बरसेंगी और आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहेंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको नवंबर महीने में जिन आठ नामों की सगाई के योग प्रबल बन रहे हैं उसकी जानकारी दूंगा। इसके अलावा आपको सगाई के महत्व के बारे में बताऊंगा। साथ ही आपको नवंबर महीने में दृक पंचांग के अनुसार से जो है विवाह मुहूर्त किन तिथियों को है, विवाह मुहूर्त किन तिथियों को है उसकी जानकारी दूंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी शादी में अड़चने आ रही है, शादी तय होने के बाद टूट जा रही है, किसी न किसी वजह से व्यवधान आ रहा है, तो अब आप Kp ki Vani से संपर्क कर अपनी कुंडली दिखाकर विवाह संबंध की संपूर्ण जानकारी हिंदी में प्राप्त कर सकते हैं। आप चाहे तो टेलीफोन के माध्यम से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं तथा आप लिखित में भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोनों ही माध्यमों से आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी कि आपकी शादी कब होगी, कहाँ होगी, कैसे होगी, किससे होगी, किस दिशा में होगी, कितनी दूरी पर होगी, किस नाम से होगी, किस राशि से करनी चाहिए, जीवन साथी का रंग, रूप, स्वरूप, स्वभाव और उनका करियर कैसा होगा, आपका करियर कैसा होगा, पति कितना पढ़ा लिखा होगा, पति सरकारी नौकरी वाला होगा या प्राइवेट नौकरी वाला होगा, विदेश जाने के कितने योग है, विदेश में जाकर कमाई करने के कितने योग है, कब तक आप विदेश जा सकते हैं, आप अपने जीवन साथी के साथ कब तक विदेश जा सकते हैं और कब विदेश में सेटल हो सकते हैं, किस ग्रह की महादशा चल रही है, कौन सा ग्रह अस्त है, किस और कुंडली में किस प्रकार के दोष लग रहे हैं और उस दोष को किस प्रकार से आप दूर कर सकते हैं। तो यह तमाम तरह की जानकारी आपको हिंदी में विस्तार पूर्वक दी जाएगी। वहीं अगर आप प्रेम प्रसंग में हैं तो लव मैरिज के योग बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, माता पिता की सहमति मिलेगी कि नहीं मिलेगी, संतान योग, राजयोग, धन योग, स्वास्थ्य, सेहत संबंध की सभी जानकारी जो है अब आप Kp ki Vani से कुंडली दिखाकर प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए मामूली शुल्क ली जाती है जिसे आप मेहनताना समझ सकते हैं। आप आठ पांच दो एक आठ तीन पांच छह सात शून्य पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर आपको दोहरा देता हूं, आठ पांच दो एक आठ तीन पांच छह सात शून्य। इस नंबर पर आप Kp ki Vani से संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप के जरिए, फोन कॉल के जरिए, सामान्य संदेश के जरिए, इसके अलावा Facebook के जरिए, Twitter के जरिए, मेल के जरिए और ब्लॉग के जरिए भी आप Kp ki Vani से संपर्क कर सकते हैं। अगर आप कोई सलाह अथवा परामर्श देना चाहते हैं तो अवश्य दें। आपके सलाह और परामर्श का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। अगर किसी प्रकार की सुधार की जरूरत है तो आप यथागत तत्काल ही आप कमेंट बॉक्स में जाएं और कमेंट करके यह जानकारी अवश्य दें कि इन चीजों में सुधार की जरूरत है, हम उनमें सुधार अवश्य करेंगे। कई ऐसे जातक हैं जो हमेशा कहते हैं कि आप संक्षेप में जानकारी दे तो बेहतर हो। तो आपको मैं बता दूं कि हमने बहुत महत्वपूर्ण बातें वीडियो में बतानी है, जिससे कि आपके जीवन साथी के साथ आपके वैवाहिक जीवन के लिए वह फायदेमंद रहता है। इसके लिए हर वीडियो में कुछ न कुछ विशेष जानकारी देता हूं, इससे आपको फायदा ही मिलता है। तो आप इस चीज का अवश्य ध्यान रखें। अगर आप कोई सलाह अथवा परामर्श देना चाहते तो अवश्य दें, हम उस परामर्श का पालन करके इसमें सुधार अवश्य करेंगे। तो जो जातक इस प्रकार के कमेंट किए हैं उन, उन्हें मैं दिल से शुक्रिया कहता हूं कि आप ने कमेंट किया है। आप कमेंट के साथ उसमें सलाह अथवा परामर्श अवश्य दें कि कैसे इसमें सुधार किया जा सकता है और कैसे बातों को प्रस्तुत किया जाए जिससे कि आपको ज्यादा समय बर्बाद ना हो। तो यह सभी जानकारी आप ज्ञात कर सकते हैं। वहीं अगर आप की शादी तय हो चुकी या तय होने वाली है और नवंबर महीने में आपकी शादी हो रही है, तो फिर आपको बता दूं कि आप अपने स्थानीय पंडित व ज्योतिष से संपर्क कर अपनी कुंडली मिलान अवश्य करा लें। इससे आपको विवाह उपरांत वैवाहिक जानकारी प्राप्त हो जाएगी कि आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहने वाला है। अगर वैवाहिक जीवन में किसी प्रकार की परेशानी आती है तो उसके कई कारण होते हैं। नारी दोष, भकुर दोष दो मुख्य कारण होते हैं। इन दोषों के चलते जो है वैवाहिक जीवन कष्टमय बीतता है, तो इसका आप निवारण अवश्य करा लें। अगर कुंडली में किसी प्रकार का कोई दोष लगा है तो। अगर कोई ज्योतिष ऐसा कहता है कि आप दोष रहित हैं तो अवश्य शादी करें। अगर दोष पीड़ित हैं तो उसका निवारण अवश्य करा ले, क्योंकि अगर एक बार दोष लग जाता है तो ताउम्र आपके साथ रहेगा अगर आप उसका निवारण नहीं कराते हैं तो। तो आप अपने स्थानीय ज्योतिष से भी संपर्क कर सकते हैं, तथा Kp ki Vani पर आपका स्वागत है। हम सभी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक अवश्य देंगे। आइए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो पहले मैं आपको सगाई के महत्व के बारे में बताता हूं, उसके बाद विवाह मुहूर्त बताऊंगा, फिर उन नामों की जानकारी मैं दूंगा। आपका ज्यादा समय आज नहीं लूंगा। तो श्रृंगार जो है महिलाओं के सोलह श्रृंगार होते हैं, उनमें बारहवां जो स्थान होता है उसे अंगूठी का ही श्रृंगार माना जाता है। तो सगाई की अंगूठी हमेशा तीसरे नंबर की उंगली में पहनी जाती है। हालांकि अगर आप गिनती की संख्या के अनुसार से कहें तो ये चौथे नंबर की होती है, लेकिन अंगूठे को उंगली में गिनती नहीं की जाती, इसके लिए मैंने आपको तीसरी उंगली बताया है। इसे रिंग फिंगर भी कहा जाता है। उंगली की नस सीधे दिल से जुड़ी होती है। तो सगाई के जो महत्व है वो धार्मिक और आध्यात्मिक दोनों ही दृष्टि से बेहद शुभ होते हैं, क्योंकि सेहत के लिए जो है इससे कई प्रकार की बीमारियों का जो है प्रभाव कम हो जाता है। तो अंगूठी पहनने से हाथों की उंगलियों पर एक समान प्रेशर बनता है।
जो कि उस हिस्से के रक्तचाप को दुरुस्त रखता है, जिससे महिलाओं और पुरुषों का रक्तचाप सही रहता है। यही कारण है कि ज्यादा गहने पहनने वाले लोगों को बीपी की शिकायत बहुत कम रहती है। अंगूठी अगर सोने की हो तो इंसान को खुशी प्रदान करती है, अंगूठी अगर चांदी की हो तो इंसान को धैर्य प्रदान करती है, अंगूठी अगर मोती की हो तो इंसान के क्रोध को समाप्त करती है, अंगूठी अगर हीरे की हो तो इंसान को धनवान बनाता है, साथ ही यह एहसास कराता है कि वह सेहतमंद है। इसके अलावा हीरे के कारण जो है नेगेटिव यानी नकारात्मक विचारों का भी अंत होता है, नकारात्मक शक्ति जो है आसपास नहीं भटकती है। हाथ की छोटी उंगल हाथ की छोटी उंगली में रिंग पहनने से जो है छाती के दर्द और अस्थमा में आराम मिलता है। तो अगर आप अस्थमा से पीड़ित हैं तो आप छोटी उंगली में अवश्य रिंग पहने। तांबे की अंगूठी पहनने वाले व्यक्ति भी पेट रोग से मुक्त होता है, यानी कि तांबा का अंगूठी अगर आप पहनते हैं तो पेट संबंधी विकार दूर हो जाते हैं। तो यह तो जानकारी मैंने सगाई के विशेष फायदे के बारे में बताया, सेहत संबंध के और धार्मिक के। आइए अब मैं आपको तिथि बता दूं तो नवंबर 21 को जो है प्रथम तिथि है विवाह का। हालांकि दृक पंचांग के अनुसार से 21 नवंबर है, वहीं मिथिला पंचांग के अनुसार से 19 नवंबर से ही विवाह मुहूर्त है। तो 21 नवंबर को मुहूर्त बारह बजकर चौदह मिनट प्रातःकाल देर रात से लेकर प्रातःकाल छह बजकर उनचास मिनट नवंबर 22 तक है। नक्षत्र इस दिन स्वाति का है, तिथि त्रयोदशी है। नवंबर 24 को जो है शुभ मुहूर्त तीन बजकर चार मिनट संध्याकाल से संध्याकाल सात बजकर सैंतीस मिनट तक है। नक्षत्र अनुराधा है, जबकि तिथि प्रतिपदा है। वहीं नवंबर 25 को शुभ मुहूर्त जो है दस बजकर पैंतालीस मिनट से प्रातःकाल छह बजकर बावन मिनट तक है। नवंबर 26 तक नक्षत्र मूल है, जबकि तिथि तृतीया है। नवंबर 27 जो है इस दिन रात्रि के नौ बजकर चौंतीस मिनट से प्रातःकाल छह बजकर चौवन मिनट तक विवाह मुहूर्त है। और नक्षत्र उत्तराषाढ़ा है, जबकि तिथि पंचमी है। तो यह तो मैंने आपको विवाह मुहूर्त के बारे में बताया। आइए अब मैं आपको विस्तार से उन नामों की जानकारी देता हूं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि वर्तमान समय में गुरु जो है मीन राशि में उपस्थित है, शुक्र जो है तुला राशि में उपस्थित है, सूर्य तुला राशि में उपस्थित है, मंगल मिथुन राशि में उपस्थित है, राहु मेष राशि में उपस्थित है। हालांकि अगले महीने में यानी कि नवंबर महीने के बाद जो है दिसंबर महीने में भी इसमें बदलाव हो सकता है, लेकिन नवंबर महीने में भी 10 तारीख के बाद जो है ग्रहों का राशि परिवर्तन एक के साथ कई ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। शुक्र का राशि परिवर्तन होगा, सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, मंगल का राशि परिवर्तन होगा और गुरु तो वर्तमान समय से लेकर 22 अप्रैल 2023 तक जो है मीन राशि में ही रहेंगे। तो शुक्र का जो राशि परिवर्तन होगा वो 11 नवंबर को होगा। इसके अलावा 13 नवंबर को मंगल राशि परिवर्तन कर वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे, मिथुन राशि से वक्री चाल चलकर। वहीं बात करें 16 नवंबर की तो 16 नवंबर को सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे और तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में, शुक्र तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो यह महीना जो है वृश्चिक राशि के लिए बेहद शुभ रहने वाला है, करियर, कारोबार और विवाह के लिए, क्योंकि सूर्य का जो है वृश्चिक राशि में गोचर होने से वृश्चिक राशि के जातकों के कैरियर और कारोबार में बाधा नहीं आएगी। अगर बाधा आ रही है तो समाप्त हो जाएगी। अगर आप वृश्चिक राशि के जातक हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो इस महीने आपको अवश्य कोई ना कोई शुभ समाचार मिलने वाला है। आप अपने पिताजी के साथ संबंध मधुर रखें, पिताजी के साथ संबंध मधुर रखेंगे तो आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यह तो जानकारी मैंने आपको सूर्य के राशि परिवर्तन से दी है। शुक्र के राशि परिवर्तन से वृश्चिक राशि के लड़कों के लिए विवाह के प्रबल योग बनेंगे, क्योंकि वृश्चिक राशि में शुक्र का गोचर यानी शुक्र के गोचर से जो है, शुक्र जो है लड़कों के शादी के कारक माने जाते हैं, विवाह के कारक माने जाते हैं। शुक्र को मजबूत करने के लिए शिव जी की पूजा करने की सलाह दी जाती है। और जब शुक्र किसी राशि में गोचर करता है तो उस राशि में अगर शुक्र नीच अवस्था में भी रहे तो भी उसके योग बनते हैं। तो वृश्चिक राशि के लिए मिठाई बांटने वाला जैसा समय रहने वाला है, क्योंकि यह महीना बेहद ही शुभ रहेगा आपके लिए, क्योंकि इस महीने में आपके लिए विवाह के रिश्ते आ सकते हैं और सगाई के बंधन में आप बंधने वाले हैं। तो वृश्चिक राशि के अलावा जो मीन राशि के जातकों के 24 नवंबर से गुरु मार्गी हो जाएंगे, उसके पश्चात मीन राशि के जातकों के लिए शुभ योग अवश्य बनेगा। हालांकि अचानक रिश्ते की बात करें तो कई राशियों के लिए राहु, केतु और शनि ये अचानक रिश्ते लाने वाले हैं। तो मेष राशि में वर्तमान समय में राहु का गोचर हो रखा है, तुला राशि में केतु का गोचर हो रखा है, वहीं मकर राशि में शनि का गोचर हो रखा है। और ये सभी राहु केतु वक्री चाल चलते हैं, लेकिन शनि अभी मार्गी हो चुके हैं। वक्री चाल चल के तेईस अक्टूबर को ये मार्गी हुए हैं। तो शनि के मार्गी होने से मेष राशि और वृषभ राशि के अलावा जो है मंगल का गोचर वृषभ राशि में होगा, वहीं मेष राशि राहु के लिए और तुला के लिए केतु, वहीं शनि के लिए मकर, कुंभ, धनु के जातकों के अचानक रिश्ते आ सकते हैं। तो कुल मिलाकर अगर कहें तो पांच राशि के जातकों के लिए अचानक रिश्ते आने के योग हैं। वहीं तीन राशि ऐसी हैं, तीन नाम के जातक ऐसे हैं जिनके लिए योग आराम से बनने वाले हैं। वहीं इन इन अचानक रिश्ते में कुछ ऐसे भी योग बनेंगे जिससे कि आपके लव मैरिज के भी योग बनेंगे। खासकर वृषभ राशि के जातकों के लिए जो आने वाला समय है ग्यारह तेरह नवंबर के पश्चात जो है उनके लव मैरिज के प्रबल योग बनेंगे। आइए अब मैं आपको उन नामों के बारे में बता देता हूं। तो पहला नाम अक्षर ए से शुरू होता है। ए नाम के जातकों की जो राशि होती है वो मेष होती है। मेष राशि में वर्तमान समय में राहु का गोचर हो रखा है और अक्टूबर 2023 तक जो है मेष राशि में ही राहु का गोचर रहेगा। इसके चलते मेष राशि के जातकों के अचानक रिश्ते आएंगे और इनके परिणय सूत्र में बंधने के प्रबल योग है। बात करें नाम की तो पी आर एम नाम के जातक से विवाह प्रस्ताव आ सकता है और इनमें से किसी एक जातक के साथ आप परिणय सूत्र में बंध सकते हैं। अगर आपकी आयु बाईस वर्ष से अधिक है तो आपके लिए यह महीना बेहद शुभ रहने वाला है, क्योंकि इस महीने में आपके सगाई के प्रबल योग है। अगर कुंडली में किसी प्रकार का कोई दोष नहीं है, अगर कोई दोष लगा है तो आप कुंडली विश्लेषण कर उसका निवारण अवश्य करा ले। अगला नाम अक्षर बी है, क्योंकि मंगल का राशि परिवर्तन होगा और मंगल वृषभ राशि में पुनः प्रवेश करेगा तेरह नवंबर को।
तो बी नाम के जातकों के लव मैरिज के प्रबल योग बनेंगे। बात करें नाम की तो टी एच पी, अगर इन नामों में से किसी एक नाम के साथ आप प्रेम प्रसंग में हैं तो आपके लव मैरिज के प्रबल योग बन रहे हैं। बात करें आर नाम की तो केतु का गोचर हो रखा है तुला राशि में। तुला राशि के जातकों में वर्तमान समय में शुक्र का भी गोचर हो रखा है। इसके चलते तुला राशि के जातकों के लिए हंड्रेड परसेंट योग बन रहे हैं। बात करें तुला राशि के जातकों के नाम के तो जी एम एस नाम के जातकों से विवाह प्रस्ताव आ सकता है और इनमें से किसी एक जातक के साथ आप प्रणय सूत्र में बन सकते हैं। हालांकि सिंह राशि के जातकों के साथ अगर विवाह हो, सगाई हो तो ज्यादा उत्तम होगा। बात करें अगले नाम अक्षर की तो शनि के मार्गी होने से कुंभ राशि के जातकों के लिए भी किस्मत के दरवाजे खुलने जैसा है। हालांकि वर्तमान समय में कुंभ राशि के जातकों पर साढ़े साती के दूसरा चरण चल रहा है, तो कुंभ राशि के जातकों को थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। अपने आराध्य देव जो है शिव जी, देवों के देव महादेव, उनकी पूजा उपासना करने के लिए आप हमेशा आगे रहें और उनके चरण में रहें, उनके शरण में रहें, तो आपका सभी कल्याण होगा, आपका कल्याण होगा, आपके सभी पापों का नाश होगा। इसके अलावा आपके घर में सुख समृद्धि का आगमन होगा। इसके अलावा आपके घर में सुख समृद्धि का आगमन होगा। बात करें नाम की तो पी आर ए नाम जातक से आपके लिए प्रस्ताव आ सकता है और में किसी एक जातक के साथ आप प्रणय सूत्र में बन सकते हैं। वर्तमान समय में मंगल का गोचर मिथुन राशि में हो रखा है, तो अगर आप प्रेम प्रसंग में है तो मिथुन राशि के साथ अगर प्रेम प्रसंग में है तो आपके लिए प्रेम विवाह के भी हंड्रेड परसेंट योग बन रहे हैं। अगला नाम अक्षर एफ से यानी कि धनु राशि के जातकों के, तो शनि के मार्गी होने से धनु राशि के जातकों के भी योग बन रहे हैं। हालांकि गुरु के मार्गी भी होने से धनु राशि के जातकों के योग बनेंगे, लेकिन अगले महीने में पांच दिसंबर के बाद तो इनके लिए हंड्रेड परसेंट योग बनेंगे, क्योंकि शुक्र का गोचर धनु राशि में होने जा रहा है। तो धनु राशि के जातकों के लिए शुभ योग है। आप अपने आराध्य देव जो है श्री हरि विष्णु जी की पूजा उपासना करें, आपको अवश्य सफलता मिलेगी। अगला नाम अक्षर जो है डी से होता है, तो इसके तो योग पिछले सात महीने से बन रहे हैं और आने वाले पांच महीने में भी बनेंगे, क्योंकि यह राशि जो है मीन है और मीन राशि में गुरु का गोचर हो रखा है और 24 नवंबर को गुरु मार्गी हो जाएंगे। वर्तमान समय में गुरु वक्री चाल चल रहे हैं, तो एस जी वी के नाम के जातक जो है उनके मीन राशि के जातक यानी डी नाम के जातक से लव मैरिज और अरेंज मैरिज के योग बन रहे हैं। अगर आप मीन राशि के जातक, अगर आपकी आयु इक्कीस वर्ष से अधिक हो चुकी है और कुंडली में किसी प्रकार का कोई दोष नहीं है तो आपके लिए भी प्रबल योग है। नवंबर महीने में 24 नवंबर से लेकर 27 नवंबर के बाद आपकी सगाई के 100 परसेंट योग बन रहे हैं। अगला नाम अक्षर एन और वाई से होता है, क्योंकि एन और वाई नाम के जो जातक होते हैं वो वृश्चिक राशि के होते हैं और जब 11 नवंबर को शुक्र का गोचर वृश्चिक राशि में होगा तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं एन और वाई, उनके लिए प्रबल योग बनेगा। और अगर आप एनआरवाई नाम के जातक हैं तो आपको भगवान शिव जी की शरण में जाना चाहिए, उनकी पूजा उपासना करनी चाहिए, उनसे क्षमा याचना करना चाहिए अपने कर्म के लेकर। और अगर आप विवाह में बाधा आ रही है तो उनसे क्षमा याचना कर शीघ्र विवाह की कामना करें। यकीन जानिए आपके काम जो है अवश्य बनेंगे, आपको अवश्य सफलता मिलेगी और इस वर्ष से लेकर अगले वर्ष के मध्य तक आपको हंड्रेड परसेंट कोई खुशखबरी मिल जाएगी। तो एन नाम के जातक, वाई नाम के जातक वृश्चिक राशि के होते हैं। शुक्र के गोचर होने से इनके प्रबल योग बन रहे हैं नवंबर महीने में। अगली और अंतिम नाम अक्षर है वो जे नाम से, यानी कि मकर राशि। मकर राशि में अभी वर्तमान समय में शनि मार्गी हो रखे हैं और इनके लिए अचानक रिश्ते अब आने लगेंगे, क्योंकि मकर राशि के जातकों का जो है शनि जो है अंतिम चरण में है और अंतिम चरण में शनि हमेशा फलदायी होता है। पहले चरण दूसरे चरण में शनि पीड़ा पहुंचाते हैं, लेकिन अंतिम चरण में शनि जो है झोली भर जाते हैं, ताकि कि अगले साढ़े सात समाप्त होने के पश्चात जो है आप सत्य कर्म करें, सही मार्ग पर रहें, तो फिर आपके जीवन में किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं आएगी। बात करें नाम की तो जे नाम के जातकों के आर ए एस नाम के जातक में से किसी एक जातक के साथ परिणय सूत्र में बंधने के प्रबल योग हैं। वहीं नाम राशि की बात करें तो कन्या और वृषभ राशि के जातकों के साथ विवाह करना श्रेष्ठ कर होता है जे नाम के जातकों के लिए। तो जे नाम के जो जातक हैं उनके लिए अचानक रिश्ते आ सकते हैं और रिश्ते हो, तय भी हो सकते हैं। तो इस वीडियो मैंने आपको उन आठ नामों की जानकारी दी है जिनके प्रबल योग बन रहे हैं, और यह प्रबल योग तब बन रहे हैं जब कुंडली में जातक की राशि में ग्रहों का गोचर होने जा रहा है। तो नवंबर का महीना बेहद शुभ है। आप सभी को शीघ्र शादी की शुभकामनाएं Kp ki Vani की टीम की तरफ से। अगर बाधा आ रही है तो माता रानी से प्रार्थना करते हैं कि आपकी सभी बाधाएं दूर हो जाएं और आपके जीवन में खुशहाली लौट आए और जो भी रुके काम है आपके अवश्य पूरे हो जाए। सकारात्मक सोच से अगर आप कोई कार्य करते हैं उसमें आपको अवश्य सिद्धि मिले, यही शुभकामनाएं Kp ki Vani की टीम की तरफ से आपको। तो इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के डैशबोर्ड आप प्लेलिस्ट पर जाएं और अपनी राशि अनुसार वीडियो अवश्य देखें। तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी, लाइक कमेंट शेयर कर हमें अवश्य बताएं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल के कार्यक्रम पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले। माता रानी कृपा से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहे, आप सौ परिवार स्वस्थ एवं सुखी रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूं कि जल्द एक नई वीडियो और एक नई जानकारी लेकर आपके समक्ष हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इस नाचीज दोस्त को इजाजत दे। आप जहां रहे मस्त रहे, स्वस्थ रहे, व्यस्त रहे, माता रानी की असीम कृपा पर बरसती रहे। परम पिता परमेश्वर आपको सद्बुद्धि, सतमार्ग और आगे बढ़ने की शक्ति दे। नमस्कार, जय श्री राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय वाहिगुरु।